है गाईज अस्सलाम अलेकुम गूड इवनिंग भैसाब आज सुभे सुभे मूड की मावैन एको यार गर पे बैट बैटके क्योंकि बाहर बारिश हो रही थी तो उपर से फ्राइडे था नमाज को भी जाना था तो मैंने सोचा कि हम मार्किट में कुपरा में नमाज पढ़े और भाई अभी जो है बारिश का मौसम है हलकी हलकी बारिश हो रही है और मिठी मिठी ठंड हो रही है मेरे भाई और बहुत जबरदस रहने वाला है बारिश का मौसम और साथ में मैं आपको खिलाने वाला हूँ कुछ ऐसी नौन वैज चीज जो के मैं जब भी मार्किट में आता हूँ जब भी मेरे पास टाइम होता है खाने का तो मैं उस चीज को जरूर खाता हूँ और खाये बेना घर नहीं जाता भाई चलिए मैं दिखाता हूँ आपको अपनी फेवरेट चीज और मुझे उमीद है कि आपने भी ये ट्राइज जरूर की होगी और आपकी भी ये होगी आईए मेरे साथ में सीधे आपको लेके चलता हूँ अपनी लोकेशन के उपर और भाई साब अभी लगने जा रही है जी नली नहारी नली तो उस्ताद जी निकाल दी भाई साब बहुत जबरदस एक्सपेंसियों तरीके से जो है नली निकाली है उस्ताद ने बहुत एक क्सपेंस साह हमारे उस्ताद को और यह आगी जी नहारी की ग्रेवी और यहां पर चेक करो भाई अरे वह बहुत जबरदस बैसाब यह खाने का मज़ा वही जाने ना जो इसका शोकीन है जो इस चीज का शोकीन है और चेक करो यहोगी रेडियो और इस प्रेट का पी सेम प्राइज रहने वाला है जो नहारी का रहने वाला है ऐसा नहीं है आप से यहाँ पर चेक करो वैस्थ साह्फिए यहाँ इसके साथ उसाजी नोरी रोटी हो दिन में कितनी प्लेट बना ले तो अगर हमें नली चाहिए पने चाहिए हो कि इस से बीस पचीस प्लेट न पन जाएगी इससे पहले तो मैं खाता था यहां पर लगा उस्ताची रोटी ताजा ताजा रोटी हमारी लिए दो रोटियां लगा दो वहां पर रही जी नली जबरदस रहती है काम का बारिश के मोसम में आपको यह नली मिल जाए न तो भाई क्या ही बात है इसका टेस्ट रहता है और जो दिली वाली उसका डिफ्रेंट रहता है न आपको पता है यहां पर रख obviously है जबर्दस रखें और चोड़ィricting यहां पर यहां पर है जिक और होगी रोटी रेडी होगी चलिए भाई चेक करो भाई यह होगी जी हमारा टेबल रेडी यहाँ पे है जी नली निहारी भाई सब मैंने पहले ही बोला वही जाने इसका टेस्ट जो इसका शोकीन है भाई चेक करो उपर से हरी मेर्च दनिया वगरा जो भी है डालके और यह अरे यार ये चेक करो ये बन गी बाइट और बाइट लेता हुमें अला जवाब उम्दा टेस्ट 20 से 25 प्लेटें दिन में बनती है और प्राइज सेम रहने वाला है आप आना चाहते हो खाने आपको आना पड़ेगा जी बरकत बेस्ट बिर्यानी के उपर ये सब चीजें लजीज चीजें चखने के लिए अगर बारिश के मौसम में ऐसी चीजें आपको मिल जाए ना वो भी आपके बज़ट प्राइज के अंदर वाई जैसे हम रिस्ता गवाब ये बगरा तो प्लेट खाई लेते माई उसकी प्राइज से आया हो जाती है और उसी के अंदर आपको ये इतनी जबरदस चीजें मिले ना तो दिन बन जाता है बाइस बिलते रहेंगे और एपिसोड में फालो कर लो शेर कर लो अगर यूट्यूब पे देख रहे हो तो सब्सक्राइब भी कर लो थैंक्यों सो मच पार वाचीं बहुत शुक्रिया